नमश्कार उमीद करता हूँ आप सब लोग स्वस्त और सुरक्षित होंगे लॉगडाउन के 42 दिन के लंबे इंतजार के बाद कल हमारी बैठक माने मुखमंतरी जी से हुई और सर्वेद अली बैठक बुलाया गया इसके लिए हम धन्यवाद देते हैं और इस बैठक में हमने माने मुखमंतरी जी के सामने बिहाद सरकार के सामने कई सुझाओ को रखने का काम किया उन में से जो सबसे महतपून सुझाओ जो हैं जो आप लोगों की बीच मैं साजा करना चाहता हूँ सबसे पहला कि बिहार में टेस्ट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो बलकि रैंडम टेस्ट होने चाहिए और अबादी के अनुपात में टेस्ट की संख्या होनी चाहिए और स्क्रीनिंग से ज़्यादा जो फोकस जो हमारा होना चाहिए वो टेस्टिंग पर होना चाहिए स्क्रीनिंग इसलिए क्योंकि आप लोग सब लोग को मैं बता दूँ कि जो स्वस्त दिखने में भी है उसको भी पॉजिटिव करोना जो केस जो है वो हो रहा है इसलिए हमने सुझाओ दिया कि स्क्रीनिंग का कोई फायदा नहीं है इसके लिए जादा से जादा टेस्ट हम लोगों को करना चाहिए जो छोटा सा हर्याना प्रदेश है उसकी संख्या टेस्टिंग में जादा है लेकिन बिहार की कम है तो उसलिए अबादिक अनुपात में यह संख्या जो है टेस्ट की वो होनी चाहिए नमबर दूसरा हमने बिहार सरकार से पूछा कि वेंटिलेटर की कितनी संख्या है P P E KITS की क्या संख्या है और केंदर सरकार जो है आपको क्या सहयोग किया है इसमें आप पूरा बेवरा आप खुल करके बताईए कितने पीपी किट्स मिले हैं यानि डॉक्टर जो है कहीं वो उनको पीपी किट्स ने पहुँचे हैं और वेंटिलेटर जो है बहुत ही जरूरी है इलाज के लिए तो ये सारी जो हेल्थ एकिपुमेंट्स की जो चीजे हैं, सामगरियां हैं ये अब तक बिहार सरकार के पास वेंटिलेटर कितने हैं उनको याद दिलाए कि विदान सभा में जब उन्होंने भाशन दिया था तो उन्होंने सो जो है ventilators की बात कही थी कि हमने health department को कह दिया है और हमने ये महत्पून भी सुझाओ दिया कि दूसरे राज जो है ventilators जो है या और चीजे जो है health से related वो direct खरीद रही है तो बिहार सरकार भी खरीदे जैसे 36 गर हो या केरल सरकार हो ये direct ले दिया अब इसमें क्या उलजने हैं नहीं हैं लेकिन बहतर ये होगा और साथी साथ हमने पूछा है कि केंदर सरकार ने कितना सही होग किया आपको कितने ventilators केंद सरकार ने दिये पीपी किट्स कितने दिये टेस्टिंग किट्स कितने उपल अब दुक किदर सरकार ने कराने का काम किया और हाला कि जो जवाब मिला उससे हम लोग संतुष्ट नहीं है और कोई ठोस इस पे कोई जवाब ही नहीं मिला कि कितने केंदर सरकार ने क्या तरही हो किया और हमने ये निविदन की माने मुख्यमंत्री जी से की और प्रदेश के मुख्यमंत्री जो है वो बाहर निकल रहे हैं लोगों के बीच जा रहे हैं आइसोलेशन सेंटर्स को देख रहे हैं हेमन सुरेंजी को हमने रिल्वे स्टेशन के बाहर देखा केरिल के मुख्यमंत्री ह या राजस्तान की मुख्यमंत्री हर कोई जो है मुख्यमंत्री वो का आक्शन देख रहा है और खुल करके सामने आ रहे हैं चुनाथी को सिकार करने और कमियों को दूर करने प्रेजन्टेशन हम लोगों के सामने रखा गया हेल्ट डिपार्टमेंट ने रखा और आपदा के जो प्रबंदर जो अभी जो हैड जो लीड करने है प्रतेजी ने उन्होंने प्रेजन्टेशन रखी और इसलिए मुख्यमंत्री जी को हमने बोला क्योंकि जो प्रेजन्टेशन में जो आकरे जो दिखाए गये हैं इसलिए हम लोग जो है ज़्यादा विश्वास हम नहीं करते हैं हमने शुजाओ में भी बोला कि अधिकारी कुछ और कह रहे हैं और जमीन की जो रियालिटी है वो कुछ और है हकीकत कुछ और है इसलिए आप बाहर निकलिए आप जो बैठा करते रहे हैं और जो फैसला जो भी लिया की वो इंप्लिमेंट हो भी रहे की नहीं हो रहा या अधिकारी जो है आपके आपकों में धूल जोकने का काम कर रहे हैं गलत आंकरा दे रहे हैं क्योंकि हमने कई बार ऐसा वीडियो देखने का काम किया है जिससे हम लोगों को शर्मिंदा होना परा है और काती पीडा भी हुई है ऐसे दर्दनाग वीडियो भी हम लोगों ने देखा है और जिस तरीके से विवस्था होनी चाहिए थी वो विवस्था नहीं हो पाई है और हमने एक और दिविदन किया कि जितने भी जन प्रतिनिदी है जो पब्लिक रेप्रेजेंटिटिव्स है अगर उनका इस्तमाल किया जाए तो जादा बहतर होगा इससे चेक और बैलेंस रहेगा इससे अधिकारी कुछ और कहते है लेकिन क्राउंड की जो हकीकत है वो जन प्रतिनिदी जादा जानता है विधायक उनकी जवाब दही है और एतिक जिम्मेदारी भी हम लोगों की बनती है जितने भी पब्लिक रेप्रेजेंटिटिव है कि लोगों के इस दुख में उनका सहीोग करे और जादा से जादा उनको मदद पहुचाई जाए क्योंकि अधिकारी जो है पूरी बात बताते हैं नहीं बताते हैं ग्राउंड रियालिटी क्या है इसलिए जितने भी जन प्रतिनिदी हैं खात और पर जो विधायक हैं सांसद हैं उनका भी इस्तमाल किया जाए देख भल में लगाया है और एक बहुत ही महत्पून विशे जो हमने फेस्बुक लाइफ करके भी हमने आप लोगों से साजा किया था एक MHA का एक नया गाइडलाइन आया है तीन मई का जो लेटर है जिसमें भला जी के ओर्डर से निकला है कि जो बिहार के मजदूर है जो घर जाना चाहते है जो काम के सिल्चले से बाहर गयत है, मजदूरी करने गयत है उन को वापस नहीं लाना है तो हमने मानि मुकमंतरी से कहा कि ये तो अन्याय है जो बिहार के लोग बिहार के मजदूर जो घराना चाहते है ये कैसा गाइडलाइन है इसमें जो है तुरंत किसी भी प्रकार से इस गाइडलाइन को जो है बदलवाया जाए और आपकी तो बात सुशिल मोदी जी कहते हैं कि भाई आपकी बात केंदर मानता है क्योंकि हमने देखा था कि पहले भी क्याइड जी कहने के बाद सुशिल मोदी जी ने कहा था कि जब गाइडलाइन की जब नियमों का हवाला दिया जा रहा था तो ग drainage के बारे में बताया गिया कि मख्va जी के कहने के बाद सुझाओ देदे के बाद केंदरे ने माना है तो उमीद करते हैं इसी प्रकार से कि ये गाइडलाइन में भी तब्दिली होगी और जो भी कन्या कुमारी से कश्मीर से कन्या कुमारी जो भी हमारे भाई फसे हैं उनके लिए खर वापस आने के लिए मजदूर जो गरीम है एक राहत का काम जो है उनके लिए राहत मिलेगी और उनको छूट मिलेगी इसलिए हमने ये गाइडलाइन का भी हवाला दिया साथी साथ हमने जो मजदूर भाई है खाज तोर पे जो किराया उनसे वसूला जा रहा है इसमें भी हमने सुझाओ दिया है कि राज्यसरकार जो है अपने तरीख पूरा जो खर्चा जो है अडवांस में ही रेलवे को बुकिंग कर दे और लगभग 12,000 ट्रेने रेल्वे के पास हैं पुरे भारत में जादा से जादा ट्रेन अडवांस में बुकिंग करके उनको लाने का काम किया जाए और रेल्वे का गाइडलाइन भी हमने उनको दिखाया लेकिन उस पे भी कोई जवाब नहीं मिला confusion जो है वो साफ तोर पे हर जगे दिख रहा था तो हमने साफ तोर पे बोला है अगर आप सक्षम नहीं हो तो हम हमारी पार्टी जो है तन मन धन से जो बल पड़ेगा हम लोगों से जो हो पाएगा हम लोग करेंगे पहले भी हमने 2000 बसेस की बात की थी या 50 ट्रेने जो है वो देने की बात की थी तो हम लोगों का सहयोग भी आप ले सकते हैं अगर कोई कमी या पिहार सरकार इसमें सक्षम नहीं है तो वो करें सहयोग ले विपक्ष तयार है ये मजदूर भाईयों के लिए और लगबग 12,000 जो है खुरे भारत में तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा एक का दोख का ट्रेन से कुछ होने वाला है ने और प्रकाश पर्व में अगर हम लोग पटना में केवल प्रकाश पर्व में अगर केवल पटना में हम लोग अगर धाई लाख लोगों का महमान नवाजी जितने शरधालू आये थे उनकी लेलग से टेंट हाउस खाने पीने की सुविधाएं ट्रांसपोर्ट की सुविधाएं अगर हम लोग कर सकते हैं तो हमारे बिहार के जो गरीब मजदूर जो तकलीफ में है उनको ला करके कोई विवस्था हम यहां नहीं कर सकते हैं तो हमने सुझाओ दिया है अगर जो प्रकाशपर्व में अगर शरधालों के लिए हमने सिर्फ पत्रना जिले में अगर हमने विवस्था कराई धाई लाख लोगों का रहने का, खाने का पीने का, सौचाले का ट्रांस्पोर्टेशन का तो क्या हम अपने बिहार के ही लोगों पर बिहार का पैसा खर्च नहीं कर सकते हैं तो हमने यह सुझाओ दिया और बिहार तो सौभाग इशाली है कि यहां कई रेलवे स्टेशने हैं हमने उनको यह भी सुझाओ हम देते कि ज़ादा से ज़ादा ट्रेने बुकिंग करके हजारों के संख्या में आप लाईए उन मजदूरों को और बेशक आप कॉरंटाइन कीजिए उसके लिए आइसोलेशन सेंटर बहतर बराईए अच्छे से बनाईए कोई सुविधा की कमी ना हुने दी जाए खाने पीने सोचाले से लेके ट्रांस्पोर्टेशन का और इतनी हमारे पास रेलवे स्टेशने हैं आप पट्टा एक जिले में मालीजे अगर हमारी संख्या मजदूरों की वहाँ 27 लाग अगर 40 लाग भी है बाहर जो फसे हैं अगर हमने इत्षा शक्ती हैं अगर हम 40 लाग लोगों को लाए तो हमने ये भी उपाई बताए कि अलग अलग जिला में हम लोग ला सकते हैं एक एक लाग भी अगर एक जिले में रहेंगे तो आप समझ सकते हैं 30 लाग तो ऐसी हो जाएंगे क्या एक जिला एक जिले का प्रशाशन एक लाग लोगों को खाना नहीं खिला सकता रखने की वेवस्था नहीं कर सकता चांस्पोटेशन की वेवस्था नहीं कर सकता तो ये काम जो है ये सुझाओं हमने उनको दिया है कि अगर पटना में इतनी बड़ी खर्च का हम लोग कर सकते हैं शद्धालू का रहने का खाने का पीने का तो बिहार के लोगों पर अगर हर जिला में अगर हर स्टेशन अगर ट्रेन लगा दी जाए और उनको जो है जिला में हम लोग विवस्ति धंक से रख दे तो महतरी एक लाग खाता है तो यह हमने सुझाओ दिया और जो राशन वितरन में जो बड़े पैमाने पर धांदली हो रही है इसकी पाकदशिता हो इसके लिए कोई विकल्पित विवस्ता हो यह भी हमने जो है सुझाओ दिया है कि इसमें जो है पूरी तरीके से पादशिता बरकी जाए और जरुत मंदों को जो है राशन मिले जो धांदली हो रही है और जो लोग जिम्यदार है इसके लिए उसके भी कारवाई हो और साथी साथ एक बहुत ही महत्पून करोना के बाद जो आर्थिक स्थिती जो हमारे बिहार की होगी GDP, economy उसके लिए एक बैक अप प्लान भी साथी साथ long term plan भी हम लोग बनाएं ताकि करोना के बाद जो है हम लोगों को जो मार जो पड़ेगा economy की जो मार पड़ेगी और जो विवस्था जो विखर सा गया है उसको सुधारने के लिए भी एक विचार किया जाएं साथी साथ ताकि हम उससे कैसे निप्टेंगी तो ये और भी सुझाओं हम लोगों ने दिया थी लेकिन ये कुछ जो सुझाओं है आप लोगों के सामने हमने रखा है बहुत बहुत धन्यवाद